जम्मू कश्मीर जम्मू के Greater Kailash इलाके में जो कुछ ही दिन पहले एक ज़मीनी विवाद के चलते 38 साल के सरदार अवतार सिंह जी की वहां पर जो है वो हत्या कर दी गई थी और जिसको लेकर JAMMU TRIBUNE इस पूरे मामले के हवाले से पल पल की अपडेट आप तक साझा करने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि JAMMU TRIBUNE ही एक ऐसा चैनल है जो कि हमेशा हर पल की खबर जो है वो आप तक सबसे पहले पहुंचाने की कोशिश रखता है। लेकिन ऐसे में इस Greater Kailash Murd€r C@se के मामले को लेकर एक नया अपडेट सामने आ रहा है, क्योंकि लगातार पुलिस की बात करें तो उनकी तरफ से बड़े पैमाने पर कार्रवाई जारी है। एसएसपी जम्मू डॉक्टर विनोद कुमार जी की तरफ से एक स्पेशल टीम जो है वो इसको लेकर बनाई गई है, जिस टीम के इंचार्ज जो है वो एसडीपीओ कार्तिक शिरोतिया आईपीएस हैं। और ऐसे में लगातार इस पूरे मामले को जो है वो पुलिस अलग अलग एंगल से देख रही है और कई सारे लोगों को गिरफ्तार करने की जो है वो कोशिश जारी है। आपको बताते चलें कि Greater Kailash Murd€r C@se के मामले में अब सांबा में भी जो है पुलिस ने एक propertydealer Kay Ghar पर जो है वो छापा मारा है। यहाँ पर ये कहें कि अलग अलग जगहों से तीन गाड़ियों को भी जब्त किया गया है और एक सीसीटीवी को भी पुलिस ने जो है वो अपने कब्जे में लिया है। तो उम्मीद है कि जल्द ही इस आ, कांड में जो भी लोग और शामिल होंगे तो उनकी भी गिरफ्तारियां होंगी। लेकिन ऐसे में Greater Kailash हत्या मामले में पुलिस की कार्रवाई जो है वो लगातार जारी है और पुलिस ने इस मामले को लेकर सांबा ज़िले में एक propertydealer सचिन के घर पर जो है वो छापा मारा है और वो भी इस मामले में शामिल बताया गया है, लेकिन वह घर से अब फिलहाल जो है वो फरार चल रहा है। ऐसे में आपको बताते चले कि पुलिस ने उसके घर पर छापा मारा और काफ़ी लोगों से पूछताछ की है, लेकिन वह पकड़ में नहीं आया है। और इसके अलावा पुलिस ने अलग अलग जगहों से तीन गाड़ियों को जो है वो जब्त किया है, जो कि स्कॉर्पियो, वैगनार व आडी कार हैं, जिसमें दो गाड़ियां जो है वो पुरुषोत्तम की हैं। लेकिन इसके अलावा पुलिस ने प्लाट के पड़ोस में एक घर में लगी सीसीटीवी को भी अपने कब्जे में लिया है, ताकि पुलिस को पूरे मामले का पता चल सके कि आखिरकार और कितने लोग वहां पर मौके पर मौजूद थे इस घटना पर। लेकिन ऐसे में आ, आपको बताते चलें कि उस दिन मौके पर कौन-कौन लोग वहां पर आए हुए थे। पड़ोस के कैमरे में पूरी घटना जो है वो कैद हुई होगी, क्योंकि जानकारी के मुताबिक हत्या के बाद से पुलिस की तरफ से लगातार जो है वो कार्रवाई की जा रही है, जिसमें अभी तक कई सारे जो लगभग सात के करीब लोगों को जो है वो गिरफ्तार किया गया है, लेकिन कई अभी भी अपने घरों से फरार चल रहे हैं और ऐसे में पुलिस उन्हें ढूंढने की कोशिश कर रही है। ऐसे में आपको पता चले कि उन्हें पकड़ने के लिए पुलिस की तरफ से लगातार छापे मारे जा रहे हैं और आरोपियों को ये कहें कि उन पर कड़ा प्रहार करते हुए पुलिस ने एक जो है वो सांबा में भी propertydealer Kay Ghar पर छापा मारा है, क्योंकि हत्या के बाद से वह फरार चल रहा है और उसे पकड़ने के लिए जो है वो कई जगहों पर टीमों को भेजा गया है, लेकिन कोई सुराग अभी तक नहीं लगा है। और पुलिस का ये कहना है कि जनाब पुरुषोत्तम के जिन दो गाड़ियों को जब्त किया गया है उनका इस्तेमाल जो है वो उस दिन किया गया है, लेकिन ऐसे में मतलब यह है कि उन गाड़ियों में सवार होकर वो वहाँ पर आए थे और इसलिए पुलिस ने उन्हें भी रिकॉर्ड में जो है वो चढ़ा लिया है और इस मामले में पुलिस की तरफ से कड़ी कार्रवाई जो है वो की जा रही है। एसएसपी जम्मू डॉक्टर विनोद कुमार जी की बात करें तो उनकी तरफ से एक स्पेशल पुलिस टीम काम करने में जो है वो उनकी अगुवाई में एक स्पेशल पुलिस टीम जो है वो काम करने में लगी हुई है, जो कि हर रोज़ कोई ना कोई कार्रवाई कर रही है, लेकिन जिससे कि इस मामले में शामिल सभी आरोपियों को जल्द से जल्द गिरफ्तार किया जा सके। तो आप सब लोगों से कहेंगे कि आप लोगों को इस सिट के जो भी इंचार्ज हैं और ख़ासकर एसएसपी जम्मू है, उन पर भरोसा रखना होगा, क्योंकि जो इनकी ये स्पेशल जो सिट इस पूरे केस को लेकर बनाई गई है, वो लगातार जो है वो इस पूरे मामले को लेकर हर कोई जो है वो हर दिन नई से नई कोई कार्रवाई कर रही है। लेकिन ऐसे में अब पुलिस ये देख रही है कि जनाब अंदर जो लोग वहाँ पर हमारी वीडियो में नज़र आए हैं, तो उसके अलावा बाहर कौन लोग थे जो वहाँ पर घूम रहे थे, या कौन कौन सी गाड़ियाँ वहाँ पर पहुँची थी, वो गाड़ियाँ किसकी थी किसकी नहीं। लेकिन इसमें तीन गाड़ियों को जब्त किया गया है, जिसमें एक स्कॉर्पियो गाड़ी है, एक वैगनार गाड़ी है और दूसरी जो है वो तीसरी जो है वो एक आडी गाड़ी है। तो फिलहाल पुलिस ने पड़ोस के घर में लगे एक सीसीटीवी कैमरा को भी अपने कब्जे में लिया है और आगे की जो कार्रवाई है पुलिस ने बड़े पैमाने पर जारी रखी हुई है। आज जो है वो अठतीस साल के अवतार सिंह जी का अंतिम संस्कार जो है वो जोगी गेट में वहाँ पर किया जाएगा। और ऐसे में पिछले कल की बात करें तो एसएसपी जम्मू, डीसी जम्मू भी उनके घर पर घर पर वहाँ पर पहुँचे थे और हर तरह की कार्रवाई की यकीन दहानी जो है वो उनके द्वारा वहाँ पर कराई गई है। तो आप सब लोग भी अपनी अपनी राय ज़रूर साझा करें कि आखिरकार जनाब इस तरह के लैंड ग्रैबर्स के खिलाफ किस तरह की कार्रवाई होनी चाहिए। आए दिन जो है वो कुछ झगड़े प्रॉपर्टी डीलरों की वजह से देखने को मिलते हैं, कुछ रेवेन्यू डिपार्टमेंट की वजह से देखने को मिलते हैं और कुछ पुलिस की लापरवाही की वजह से देखने को मिलते हैं। लेकिन यहाँ पर भी कुछ ऐसा हुआ था, पुलिस पर गंभीर आरोप लग रहे थे कि चौकी अफसर ग्रेटर कैलाश अगर समय रहते अगर सही कार्रवाई करते तो जनाब ये सब शायद आज नहीं होता। आज अठतीस साल के अवतार जो है वो ज़िंदा होते और ये कहें कि आज उनकी बेटी से पिता का साया जो है वो नहीं उठता और आज उनके परिवार में मातम जो है वो नहीं चाहता। लेकिन बदकिस्मती रही, ना जाने चौकी अफसर ने जो है वो आंखों पर कौन सी ऐसी काली काली पट्टी बांध दी थी कि उन्हें कुछ भी वहाँ पर नज़र नहीं आ रहा था। लेकिन उसके बाद एसएसपी जम्मू की तरफ से एक बड़ी कार्रवाई इस पूरे मामले को लेकर की गई है। चौकी अफसर सस्पेंड है, उसके खिलाफ जो भी एक डिपार्टमेंटल इंक्वायरी है वो इनिशिएट की गई है। उसके हवाले से भी हम कोशिश करेंगे कि अगली बार जब भी कोई अपडेट नया लेकर आएँ तो हम ये भी पता करें कि ये भी आप तक जानकारी पहुंचाएंगे कि आखिरकार चौकी अफसर को सस्पेंड तो किया गया है, लेकिन जो डिपार्टमेंटल इंक्वायरी उसके खिलाफ इनिशिएट की गई है उसका जो है वो क्या कुछ फॉलोअप है। तो फिलहाल आप जनता अपने सुझाव ज़रूर दीजिएगा और एसडीपीओ कार्तिक शरोतिया जी पर अपना भरोसा ज़रूर रखें, क्योंकि सांबा में भी जो एक propertydealer है सचिन, उसका नाम बताया जा रहा है सोर्सेज के हवाले से, और उसके घर पर भी आ, पुलिस ने जो है वो छापेमारी की है। यहाँ से कई सारी गाड़ियों को जब्त किया गया है, जबकि सचिन नाम का propertydealer जो है फिलहाल फरार बताया जा रहा है और ऐसे में उसे ढूंढने के लिए अलग अलग जगहों पर छापेमारी की जा रही है। और बताया जा रहा है कि और भी ऐसे लोग हैं जो कि उस घटना के बाद फरार हैं और ऐसे में पुलिस उन्हें ढूंढने के लिए इस समय जो है वो हर जगह पर छापेमारी कर रही है। देखते रहें JAMMU TRIBUNE। जय हिंद। भारत।